आज बन रही है एकदम मसालेदार और चटपटी आलू मटर पुलाव, जो कि एकदम खिली खिली है और खाने में जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो हमने यहाँ फ्रेश मटर ले लिए हैं और मैं अब इसके दाने निकाल ले रही हूँ। Hey everyone, welcome to myhomemykitchen. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। आलू मटर पुलाव बनाने में pulao कोई किसी भी चीज़ की pulao बनाने में सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है कि हमारे चावल चिपक जाते हैं और ख़ास तौर पे pressure cooker में। तो आज मैं pressure cooker में ही बना रही हूँ, लेकिन हमारी चावल बिल्कुल नहीं चिपकेंगे और ये एकदम खिले खिले बनेंगे। तो मैंने यहाँ सब्जियों को काट लिया है और मैंने चावल को अच्छे से धो लिया है। मैंने एक गिलास चावल लिया था। तो चावल का मेजरमेंट आप जिस भी चीज़ से रखें उसी बर्तन से हमें पानी भी डालना है, तो इस चीज़ का ध्यान आप शुरू में ही रखिएगा। अब मैंने cooker में एक चम्मच घी और थोड़े से ऑयल डाले हैं और यहाँ मैं कुछ खड़े गरम मसाला डाल रही हूँ। खड़े गरम मसाला में मैंने दो लौंग, चार इलायची और एक तेज पत्ता और एक आधी चम्मच जीरा ली थी। अब यहाँ मैं प्याज और हरी मिर्च डाल दूँगी और इन्हें थोड़ा सा भून लूँगी। हम इन्हें ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस प्याज का कच्चापन ख़त्म हो जाए उतना ही भूनेंगे। अब हम इसमें आलू ऐड कर दे रहे हैं। आलू को दो मिनट के लिए हम भूनेंगे ताकि आलू थोड़े से गोल्डन हो जाए और आधे पक भी जाए। अब यहाँ हम आधी चम्मच नमक ऐड कर देंगे, जिससे कि आलू में नमक का फ्लेवर आ जाए और आलू आसानी से पक भी जाए। अब इसे हम एक मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। जब आलू अच्छे से भून जाए तो अब इसमें हम मटर डाल देंगे। अब इसको हम चला देंगे। आलू मटर को भी हमें एक मिनट तक भूनना है ताकि मटर सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैं एक चम्मच हल्दी ले रही हूँ, आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधी चम्मच जीरा पाउडर। अब इन सबको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
हमें मसालों को थोड़ा भूनना है। तो अब हम इसमें एक कटे हुए टमाटर डाल देंगे और इसे भून लेंगे अच्छे से। अगर हमारे मसाले तले में चिपकने लगे तो हम इसमें दो चार चम्मच पानी डाल ऐड करेंगे ताकि मसाले जले नहीं। यहाँ मैं थोड़े से पानी ऐड कर रही हूँ ताकि मसाले अच्छे से भुन जाएं। अब हम टमाटर को गलने तक इसे भून लेंगे। हमारे टमाटर एकदम गल चुके हैं और मसाले भी बहुत अच्छे से भून चुकी है। इसे एक मिनट और हम भून लेते हैं। देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल नहीं दिख रही है, एकदम गल चुकी है। और आलू भी सॉफ्ट हो गए हैं भूनते भूनते और मसालों से एकदम अच्छी खुशबू आने लगी है। अब इसमें मैं आधी चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। गरम मसाला हमेशा बाद में ही इस्तेमाल करना चाहिए। अब इसमें मैं चावल डाल दूँगी और चावल को भी मसालों के साथ अच्छे से भून लूँगी। ये घर के नॉर्मल चावल हैं जो हम घर में रोज़ खाते हैं ना, उसी चावल से आज मैं आलू मटर पुलाव बना रही हूँ और उस चावल से भी बहुत टेस्टी आलू मटर पुलाव बनते हैं। चावल बिल्कुल स्टिकी नहीं होगा, एकदम खिला खिला बनेगा ये। तो हमने इसे एक मिनट भून लिया। अब इसमें हम भुने हुए काजू ऐड करेंगे। यहाँ मैंने काजू पहले से ही भून के रखा था, उसी को मैं डाल रही हूँ। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। जिस गिलास से हमने चावल लिया था उसी गिलास से हम पानी डाल रहे हैं। चावल और पानी का मेजरमेंट एकदम सही होना चाहिए। जितना चावल उतना ही आप पानी लीजिएगा। अब इसमें मैं कुछ कटे हुए धनिया के पत्ते डाल रही हूँ और इसमें अब आधी चम्मच नींबू का रस डालूँगी मैं। और अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर एक सीटी आने तक इसे पका लेंगे।
एक सीटी आने के बाद गैस बंद कर देंगे हम और कुकर को अपने आप ठंडा होने देंगे। जब हमारी कुकर ठंडा हो जाएगी तो हम खोल कर चेक करेंगे। हमारी मटर pulao बन चुकी है। अब मैं इसे चला के मिक्स कर दूंगी। देखिए, एक भी चावल स्टिकी नहीं बना है, बल्कि हर एक दाना अलग-अलग है। कितने अच्छे से मिक्स हो रहा है। ये देखने में जितनी टेस्टी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। देख सकते हैं कितने अच्छे से ये गिर रही है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल कर आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए, एकदम फ्रेश और अलग-अलग है। आप इसे रायते और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।